महिला दिवस की आप सभी को बहुत बहुत और बहुत सारी शुभकामनाएं। देखिए, वैसे तो महिला दिवस पर महिलाओं की ही बात होनी चाहिए, पर अक्सर हम क्या करते हैं कि डिस्कशन में ना पुरुषों को भी बीच में ले आते हैं, फिर उनसे तुलना करना, उनकी बराबरी करना, उनको दुहाई देना शुरू कर देते हैं। पर मैं आज ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली। मैं आज बात करूंगी सिर्फ और सिर्फ महिलाओं की। देखिए, मोहताज नहीं है औरत किसी गुलाब की, वो तो खुद बागवान है इस कायनात की। जैसे बाग में अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग रूप के फूल खिले होते हैं ना, ऐसे ही नारी के भी, एक औरत के भी, एक महिला के भी अलग-अलग रूप होते हैं। वो देखिए, एक बेटी है, एक बहन है, पत्नी है, माँ है, बहू है, देवरानी है, जेठानी है, सास है, नंद है, अलग-अलग रूप हैं। लेकिन अगर वो अपने रूप में अच्छे से खिलेगी ना, तो अपने जीवन की बगिया को वो महका देगी। और अगर वो खिलने के साथ-साथ, खिलने के साथ-साथ मिलजुल के भी रहेगी ना एक दूसरे के साथ, फिर तो मान के चलिए किसी भी चैलेंज का, किसी भी चुनौती का वो डट के सामना कर सकती है। मतलब फिर मजाल है कोई उसको कमजोर बोल दे, उसको निर्बल बोल दे। पर एक कड़वा सच भी है, अक्सर ना एक महिला दूसरी महिला की सबसे बड़ी दुश्मन होती है। अब जैसे सास है, सास बहू, बहू सास, देवरानी जेठानी, ननद भाभी, मतलब ऑफिस में काम कर रही है लेडी, उसकी महिला सहकर्मी, एक पड़ोसन, मतलब अलग-अलग। ये, ये जो है ना, ये एक तरह की हकीकत है, ये कड़वी सच्चाई है और बहुत दुखद है। एक दूसरे को तो टॉलरेट ही नहीं कर सकते, मतलब एक दूसरे से इतनी नफरत, इतनी हेट्रेड करते हैं। आप मुझे एक बात बताइए, हम अक्सर ये कहते हैं ना कि एक महिला त्याग की, ममता की, करुणा की जीती जागती मूरत है, हम कहते हैं ना, तो ये किस महिला के लिए है? ये सभी महिलाओं के लिए है। सभी महिलाएं ऐसी हैं, दिल की एकदम नर्म कोमल। पर क्या एक महिला जब सास बन जाती है तो वो चीज़ ये नहीं रहती उसमें? या बहू बन जाती है तो ये चीज़ नहीं रहती? या जब देवरानी जेठानी हो जाती है तो क्या हम उसको ममतामयी करुणामयी नहीं बोल सकते? हम नहीं बोलते ना एक दूसरे को। हम ये सोचते हैं कि ये तो सबसे बुरी है, ये दुनिया की सबसे बेकार महिला है, मतलब इसमें प्यार मोहब्बत दिल नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, ये तो निष्ठुर है। मतलब हम इस तरह के वर्ड्स यूज करते हैं, पर कहीं ना कहीं ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो, वो भी एक महिला है, वो भी किसी की बहन है, वो भी किसी की बेटी है।
वो भी किसी की पत्नी है। ये होता है। तो ज़रूरत क्या है? ज़रूरत ये है कि हमें इस तरह से कोसने के, उनसे लड़ाई झगड़ा करने के, उनको ताने मारने के, हमें अपना नज़रिया चेंज करना है। नज़रिया क्या चेंज करना है? हमें मिलजुल के रहना है, एक साथ रहना है, प्यार से रहना है, इकट्ठे होके रहना है। ये जो मैं बात कर रही हूँ ना कि मिलजुल के रहना है, ये किस लिए कह रही हूँ मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे मान लीजिए झाड़ू है, जब तक वो बंधी हुई है ना तब तक वो कचरा साफ कर सकती है, पता ही होगा आपको, है ना। और जब वो बिखर गई तो वो तो खुद ही कचरा हो जाती है। और जहां हम हम महिलाएं, हम सभी महिलाएं एकजुट हो गई, एक साथ हो गई, मिल के आ गई ना सामने, वहीं जो बुराइयां हैं, इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं, इतने सारे इश्यूज हैं हम महिलाओं को लेके, सबको मतलब साफ कर सकती हैं। ये जो कचरा है ना, इनको हम साफ कर सकती हैं, पर कब कर सकती हैं? जब हम एकजुट होंगी। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि क्राइम हुआ एक महिला के साथ, उसका रेप हो गया, उसके साथ डोमेस्टिक वायलेंस हुई, वो चुप है। वो चुप किस लिए है? वो चुप इसलिए है कि कोई आवाज़ ही नहीं सुन रहा उसकी, उसको ये लग रहा है मैं बिल्कुल अकेली हूँ, और वो इसी चक्कर में सब कुछ सहे जा रही है, वो चुपचाप है, वो वो उन उन सब चीज़ों को वो सह रही है, वो बोल नहीं पा रही, वो पिंजरे में बंद पक्षी की तरह फड़फड़ा रही है। और जहां हम सब मिल गई, जहां हम मिल गई सब, उसको पता है कि मैं अगर बोलूंगी ये मेरी आवाज़ बनेगी, मेरी ताकत बनेगी, मैं अकेली नहीं हूं, तो उससे क्या होगा सोच सकते हैं आप। मतलब ये जो क्राइम है ना, ये तो मान के चलिए ये बंद ही हो जाएंगे एक तरह से। और ये डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू हिंसा, मतलब ही नहीं कि कोई हाथ उठा दे, मतलब ही नहीं कोई हाथ उठा दे, अगर हम एकजुट हो जाएं। और एक बर्निंग इशू है भेदभाव, बहुत भेदभाव करते हैं। अब जैसे एक लड़की है, ज़्यादा पढ़ना चाह रही है, तो किस लिए पढ़ना है? वो अपने पैरों पे खड़ा होना चाह रही है, किस लिए खड़े होना है? या जैसे कि एक लेडी प्रेग्नेंट हुई, पता लगा लो भाई गर्भ में क्या है, कन्या ना हो, लड़की ना हो। एक चीज़ मैं बोलूं, आप बुरा मत मानना, पर एक्चुअल में हकीकत है, कहीं ना कहीं ना इन सब में हमारा रोल भी है। अब जैसे एक लड़की पढ़ना चाह रही है, उसकी मम्मी भी तैयार है कि हाँ ये आगे पढ़े, पर उसकी दादी, लड़की की दादी क्या करेगी, क्या करेगी ज़्यादा पढ़ाकर, रहने दे इसको घर पे ही बिठा, घर के काम काज सिखा। या फिर एक लड़की अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती है, उसके आ, उसके जो और लोग हैं, घर वाले हैं, वो ये चाहते हैं कि ये अपने पैरों पे खड़ी हो, पर मदर नहीं, क्या ज़रूरत है पैरों पे खड़े होने की, बस पढ़ा दिया लिखा दिया बहुत है, अब तो इसकी शादी करेंगे। या फिर जैसे एक लेडी प्रेग्नेंट हुई है, पता करा लो भाई लड़की ना हो, फिर तो सोचना पड़ेगा।
फिर तो सोचना पड़ेगा, कहीं ना कहीं इसमें हमारी इन्वॉल्वमेंट भी है, कहीं ना कहीं है इसमें। पर जहां हमने समान अनुभूति रखी, मतलब मिलजुल के रहे, एक दूसरे की भावनाओं को समझा, अभी तक तो समझ नहीं रहे थे ना, जहां हमने समझा वहीं हमारा नजरिया चेंज हो जाएगा, हमारी सोच बदल जाएगी। फिर हमें लगेगा कि नहीं, ये चीजें तो हमें करनी नहीं है। पता है आपको प्रॉब्लम आती कहाँ है, एक्चुअल में प्रॉब्लम आती कहाँ है? हम ना सभी, जैसे चाहे चाहे वो सास है, चाहे वो बहू है, चाहे वो ननंद है, सभी ना अपने आप को ग्रेट समझते हैं, हम ग्रेट हैं, बस मैं ही हूँ, मैं ही श्रेष्ठ हूँ। ये प्रॉब्लम तब तब आनी शुरू होती है। अब जैसे मैं एक छोटी सी आपको कहानी सुनाती हूँ, बहुत छोटी सी, जैसे कि ना एक बार हाथ की उंगलियों की आपस में लड़ाई हो गई। सभी अपने आप को मैं श्रेष्ठ हूँ, मैं सबसे बेस्ट हूँ, I am the best, I am the best, लड़ाई कर रही थी। अब अंगूठे ने कहा भाई मैं इसलिए ग्रेट हूँ, मैं इसलिए सबसे महान हूँ क्योंकि इसका तो प्रिंट लिया जाता है, मतलब अंगूठे का निशान बहुत चलता है, इसलिए मैं ग्रेट हूँ। अच्छा दूसरी उंगली, इसने क्या कहा, मैं ग्रेट हूँ क्योंकि मैं लोगों को बताने के काम आती हूँ, वो देखो वो रहा, वो देखो वो रहा, वो ऐसे मतलब फिंगर पॉइंट पॉइंट आउट करने के काम आती हूँ मैं, तो मैं ही ग्रेट हूँ, सब मेरा ही सहारा लेते हैं। अच्छा ये उंगली क्या कहती है, मैं सबसे बड़ी हूँ, मेरा तो कोई सोच ही नहीं है, मैं तो सबसे बड़ी हूँ, देख लो सारी उंगलियों में सबसे बड़ी हूँ। साथ वाली उंगली क्या कहती है, मेरी उंगली में तो सबसे ज़्यादा कीमती नगीने पहने जाते हैं, अंगूठियाँ पहनी जाती है मेरी उंगली में, मैं हूँ। मतलब इस तरह से उनकी लड़ाई हो रही थी। लड़ाई करते करते वो एक जज के पास पहुंची, आप फैसला करो जी कौन ग्रेट है, ग्रेट तो है हम सब, अपनी अपनी चला रही, सब अपनी अपनी चला रही। जज ने सारी बात सुनी, उन्होंने कहा अच्छा आप थोड़ी देर शांत हो, मैं न्याय करता हूँ। उन्होंने एक रसगुल्ला मंगाया, उसको रख दिया। कहते जो इसको उठा लेगी ना, जो उंगली इस रसगुल्ले को उठा लेगी वो ग्रेट है, उठा लो। सभी ने ट्राई कर लिया, सभी ने ट्राई कर लिया, नहीं उठा पाए। ये उंगली, ये उंगली, अंगूठा नहीं जी, मतलब ही नहीं। उठा सकते थे क्या, बताइए आप मुझे, उठा सकते हैं क्या बिना बिना किसी सहारे के एक उंगली की? नहीं उठा पाए। तो जज ने कहा अब मिलके उठा लो, वो मिलके उठा लिया। क्या देर लगी मिलके उठाने में? ये ये जो ताकत है, ये जो ताकत है, हम क्या है, हम बिखरे हुए हैं। ये जैसे उंगलियां हैं ना, सब अलग अलग है, हम बिखरे हुए हैं, एक होते हुए भी, मतलब हम एक हैं, एक फीलिंग्स है, समान अनुभूति है, एक दूसरे को हम बहुत अच्छी तरह समझती हैं सभी महिलाएं, पर बिखरी हुई हैं, अलग अलग हैं। जहां हम एक हो गई ना, एक, ये ताकत, ये ताकत बन गई ना हमारी, फिर कोई हमारे सामने नहीं आ सकता, नहीं आ सकता। ज़रूरत है हमें एकजुट होने की। तो ज़रूरत क्या है कि जो हम लड़ाई झगड़ा करते हैं, बुराई चुगलियां करते हैं, है ना, एक दूसरे की काट करते हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करती हैं, हम महिलाएं इससे ऊपर उठ जाएं, बस इससे बाहर निकल जाए। ये बहुत नेचर होती है। देखिए, अपवाद भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, समय बदल रहा है, थोड़ा बहुत बदलाव भी आ रहा है, पर बहुत थोड़ा सा है वो बदलाव। ज़रूरत है एकजुट होने की, मतलब मिल के रहने की। फिर देखिएगा, तो क्यों ना हम सब मिलजुल के संकल्प लें। संकल्प ये लें कि हम प्यार से रहेंगी, एक दूसरे के साथ मिलजुल के रहेंगी, एक दूसरे की फीलिंग्स को समझेंगी। जिस दिन हमने ये कर लिया ना, उस दिन तो लोगों की बोलती बंद हो जाएगी। मतलब हमारी तो अ, ताकत का मतलब जो हम अपने आप को कमज़ोर कहती है ना, हमारी ताकत बनेगी ये, और उसका तो अलग ही लेवल होगा। लोगों की बोलती बंद हो जाएगी। जो बोलते रहते हैं तुम क्या कर सकती हो, तुम्हारे बस का नहीं है, तुम रहने दो, उनके मुंह पे ताला लग जाएगा। अच्छा, ताले से एक बात मुझे याद आई कि जैसे ताला होता है ना, अगर वो चाबी से खोला जाए, ताला चाबी से ही खोलते हैं, फिर चाबी से अगर खोला जाए तो बार-बार हम उसको यूज़ कर सकते हैं, है ना। पर जहाँ पर उसको हथौड़ा लग गया, हथौड़े की चोट करनी पड़ी, उसको तोड़ना पड़ा, फिर वो मतलब दोबारा यूज़ का नहीं रह जाएगा। तो रिश्तों रूपी ताले को अगर प्यार रूपी चाबी से खोला जाए ना, तो लंबे समय तक चलेंगे, लंबे समय तक चलेंगे। इसलिए कोशिश क्या करनी है कि हमें मिलजुल के रहना है, प्यार से रहना है। और यकीन मानिए, यकीन मानिए, जिस दिन हमने ये निर्णय कर लिया ना, जिस दिन हमने ये सोच बना ली ना, एक होके रहना है हमें, एक होके, सब महिलाओं को बिल्कुल एका करके रहना है, एक होके रहना है, उस दिन से ये जो हम 8 मार्च को महिला दिवस मनाते हैं ना, हर रोज मनाएंगे महिला दिवस, हर रोज मनेगा महिला दिवस। तो ज़रूर सोचिएगा इस बात को, ज़रूर सोचिएगा। वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकता है, तो आप इसको प्लीज़ शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक। और एक बार फिर से महिला दिवस की बहुत बहुत और बहुत सारी शुभकामनाएं।